हेलो स्टूडेंट्स, आज हम लोग बात करेंगे data structure operations की। तो देखिए, बेसिक तरह के जो data structure होते हैं वो हम लोग ऑलरेडी पढ़ चुके हैं, ठीक है। जैसे उसमें आपका ग्राफ था, ट्री था, स्टैक, क्यू, लिंक लिस्ट, ये सारी चीज़ें, मतलब कितने तरह के data structure होते हैं या किस कितने तरह से हम डाटा को ऑर्गेनाइज कर सकते हैं, वो सारी चीज़ें हम लोग ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं। आज हम लोग बात करते हैं कि data structure operation की, कि डाटा अगर ऑर्गेनाइज रखा हुआ है तो उसमें हम किस तरह के ऑपरेशंस परफॉर्म कर सकते हैं, चाहे वो किसी भी ऑर्गेनाइजेशन में, चाहे लिंक लिस्ट की फॉर्म में हो, चाहे ट्री की फॉर्म में हो, चाहे स्टैक में हो, क्यू में हो, किसी भी तरह के data structure में अगर हमारे पास डेटा है तो उस पर हम कौन-कौन से ऑपरेशंस परफॉर्म कर सकते हैं। तो देखिए, इसमें क्या होता है कि the data appearing in our data structure are processed by means of certain operations. In fact the particular data structure that one chooses for a given situation depends largely on the frequency with which specific operations are performed. तो देखिए, ये बड़ी इंपॉर्टेंट चीज़ है कि अभी जैसे हम लोगों ने डिफरेंट तरह के data structure जो पढ़े थे प्रीवियस वीडियोस में, डिफरेंट data structure ऑलरेडी हम लोग पढ़ चुके हैं, जैसे आपका से stack, queue, graph, tree, link list etcetera, इस तरह के data structure बेसिक हम लोग पढ़ चुके हैं कि क्या होते हैं और डाटा कैसे ऑर्गेनाइज करते हैं। अब बात ये आती है कि हमें मान लीजिए डेटा को स्टोर करना है तो हम उसको किस फॉर्म में स्टोर करें, हम उसको स्टैक की फॉर्म में करें, क्यू की फॉर्म में करें, या ट्री की फॉर्म में करें, या लिंक लिस्ट की फॉर्म में करें। ये डिपेंड करता है बहुत ज़्यादा इस ऑपरेशंस पे कि data structure पे जो ऑपरेशंस हैं उनमें कौन सा ऑपरेशन कितनी बार परफॉर्म हो रहा है। तो आपको data structure में कितने तरह के ऑपरेशंस होते हैं ये पहले आपको समझ में आना चाहिए, तब आपको समझ में आएगा कि अगर हमें डेटा को स्टोर करना है तो इन अवेलेबल data structure टाइप्स में हम किस तरह अपने डेटा को स्टोर करें। तो अब हम लोग ऑपरेशंस की बात करेंगे तो data structure में मेनली जो है four operation major role play करते हैं। There are basically four operations which plays major role in data structure. कौन कौन से? पहला तो हो गया, देखिए पहला हो गया आपका traversing. अब कौन सा ऑपरेशन क्या होता है ये हम आपको एग्जाम्पल के साथ बताएंगे, ठीक। traversing हो गया, सेकंड हो गया आपका searching, थर्ड हो गया inserting.
inserting, और फोर्थ हो गया deleting. ठीक है, अब देखिए traversing का मतलब क्या होता है। Traversing का मतलब ये होता है कि accessing each record exactly once so that certain items in the record may be processed. ठीक है, या इसको दूसरे वर्ड में ये भी कह सकते हैं कि विजिट करना। This accessing and the processing is sometimes also called visiting the record. मतलब क्या हुआ? मतलब ये हुआ कि जैसे सपोज कीजिए हमारे पास data structure बना हुआ है, से मान लीजिए ट्री की फॉर्म में, ठीक है, ये हो गया, ये हो गया, ये हो गया, ये ट्री की फॉर्म में हमारे पास डेटा स्टोर है, इस तरह मान लीजिए। ठीक है, अब ये हमने नाम दे दिया से नोड, ये A B C D E F G H I, इधर हमें डाटा स्टोर है। अब traversal का मतलब क्या होता है? Traversing का मतलब ये होता है कि accessing each record exactly once, यानी कि इस ट्री में हम ट्रेवल करें और हर एक नोड पे हम एक बार जाएं, एक बार विजिट करें, तो that is called traversing operation, और you can say that is called traversal. मतलब हमने कहीं से भी हम शुरू करें और हर नोड पे कम से कम एक बार जरूर विजिट कर लें। तो मान लीजिए हमने यहाँ शुरू किया तो यहाँ से इस पे विजिट किया, फिर यहाँ से इस पे विजिट किया, फिर यहाँ से इस पे विजिट किया, फिर इस पे विजिट किया, फिर हम यहाँ से वापस लौटे तो इस पे विजिट किया, एंड सो, मतलब हर एक नोड पे हम एक बार जरूर विजिट करेंगे। ठीक है, यानी हर एक रिकॉर्ड को हम एक बार जरूर एक्सेस करेंगे, उसको देखेंगे और अगर ज़रूरत है तो उस पर प्रोसेसिंग करेंगे। तो that operation is called traversing और you can say traversal. अब आ जाइए सेकेंड पे, searching. Searching में क्या होता है? Finding the location of the record with a given key value और finding the locations of all records which satisfy one और मोर कंडीशन। Search करने का मतलब ये होता है किसी पर्टिकुलर रिकॉर्ड को search करना। अब जैसे मान लीजिए इसी में हम बात करें तो हमने कहा कि वो नोड search कीजिए जिस, जिसकी, जिसकी वैल्यू एफ हो। ठीक है, हमने कहा से ऐसे हमने दे दिया कि नोड नेम is F, तो इस वाले नोड को search करना है पूरे ट्री पे, ठीक। या और भी कई चीज़ें हो सकती, मान लीजिए स्टूडेंट्स का रिकॉर्ड स्टोर है, तो हमने कहा कि उस, उस, उन स्टूडेंट्स को, उस स्टूडेंट्स को search कीजिए जिसका रोल नंबर से कुछ भी, हमने कहा 25 है, तो वहाँ जाके search करेगा। मान लीजिए हमने कहा उन, उन सारे स्टूडेंट्स को search कीजिए जिनका रोल नंबर 25 के बाद आता है, मतलब 26 से, और मानते, मान लीजिए 100 स्टूडेंट्स है तो 100 तक में। तो searching मतलब किसी पर्टिकुलर आइटम को search करना, किसी पर्टिकुलर आइटम को जिसकी वैल्यू की वैल्यू दी हुई है उसको search करना। तो सेकेंड ऑपरेशन हो गया आपका searching. उसके बाद जो थर्ड ऑपरेशन है वो है inserting. inserting में क्या होता है कि नया रिकॉर्ड insert करना है हमको। If you want to add more records in our existing data structure, then that type of operation, that, uh, operation can accomplished with the help of inserting. Inserting में क्या होता है, adding a new record to the structure. अब मान लीजिए ये हमारा एग्जिस्टिंग नोड है, इसमें हमने कहा कि भाई हमें एक नोड और ऐड करना है से यहाँ पे ऐसे, मान लीजिए हमने इसको दिया के, तो ये जो ऑपरेशन होगा ये कहलाएगा इंसर्शन। मान लीजिए हमने कहा यहाँ पे एक नोड और ऐड करना है पी, तो ये जो adding new records is called inserting या इंसर्शन। और लास्ट क्या है आपका deleting. Deleting में क्या होगा, removing a record from the structure. मतलब क्या हुआ, मान लीजिए हमने कहा कि भाई ये इस सी नोड को हमें हटाना है, तो हमने क्या किया, इसको रिमूव कर दिया, ये दिस इज deleting. मान लीजिए हमने कहा कि इस आई नोड को हमें हटाना है, तो ये हमने हटा दिया, ये हटा दिया, this is, this operation is called deleting. तो मेनली data structure में यही चार ऑपरेशन मेजर रोल प्ले करते हैं। रिकॉर्ड्स, हर एक रिकॉर्ड को ट्रेवल करना, विजिट करना उस पर, दैट इज traversal. किसी पर्टिकुलर रिकॉर्ड को ढूंढना, दैट इज कॉल्ड searching. नए रिकॉर्ड्स को ऐड करना, दैट इज कॉल्ड inserting. और चौथा है आपका एग्जिस्टिंग रिकॉर्ड को रिमूव करना, दैट इज कॉल्ड deleting. तो ये चार मेजर ऑपरेशन होते हैं data structure में। और जहाँ से हमने शुरुआत की थी कि भाई कोई अगर आपके पास से स्टूडेंट्स रिकॉर्ड है 10,000 स्टूडेंट्स का, उसको हम किस तरह के data structure में स्टोर करें, स्टैक की फॉर्म में करें कि क्यू की, कि ग्राफ, कि ट्री, कि लिंक लिस्ट, वो डिपेंड करता है कि इन ऑपरेशंस में कौन से ऑपरेशन ज़्यादा उसके अंदर परफॉर्म हो रहे हैं। ठीक है, तो डिपेंडिंग अपॉन दैट हम type of data structure choose करते हैं। अब इसके अलावा एक चीज़ और ये आती है कि sometimes two or more of the operations may be used in a given situation. कभी-कभी क्या होता है कि दो या दो से ज़्यादा ऑपरेशन जो है यूज़ हो सकते हैं किसी गिवन सिचुएशन में। जैसे फॉर एग्जांपल हमने कहा if we if we want to delete the record with a given key which may mean we first need to search for the location of the record and then remove it. तो मान लीजिए इसमें क्या कह रहा है कि मान लीजिए हमें से सपोज कीजिए हम एक और एग्जांपल आपको बताएँ, ये हम नोड वैल्यू यहाँ पे ये नोड बने हुए हैं, ये हम data structure बना दे रहे हैं सपोज कीजिए ऐसे, ठीक है, ये है, ये है, ये है, ये लिया हमने, और एक आध बढ़ा दीजिए, मान लीजिए हमने कहा यहाँ पे, ठीक है। अब इन नोड्स पे जो वैल्यू दी हुई है वो मान लीजिए हम वैल्यू दे देते हैं कुछ भी, से यहाँ पे कहा तीन है, यहाँ पे हमने कहा दस है, दो है, फोर्टी फाइव, सेवनटीन, ये रैंडमली हम दे रहे हैं, इसका कोई इसका कोई मतलब नहीं, केवल आपको समझाने के लिए, ठीक है। ये हमने दे दिया। अब वो क्या कह रहा है कि कभी-कभी क्या होता है कि दो या दो से ज़्यादा ऑपरेशन परफॉर्म करने पड़ते हैं। जैसे हमने कहा भाई उस नोड को आप रिमूव करो, remove that node having key value से फोर, ठीक, या हैविंग की वैल्यू से हमने कहा सिक्स। तो क्या होगा कि पहले traversal शुरू होगा तो हमें इस सिक्स वाले नोड को आइडेंटिफाई करना है। तो ये कैसा पहला ऑपरेशन कौन सा होगा, searching. पहले हम इस नोड को प-, पता करेंगे कि भाई ये सिक्स वैल्यू वाला नोड यहाँ पे है, तो पहला ऑपरेशन तो होगा searching, और जब ये मिल जाएगा उसके बाद हम इसको रिमूव कर देंगे, तो इसके बाद होगा deleting. तो ये दो ऑपरेशन परफॉर्म होंगे, ठीक। तो यही बेसिकली आपको समझाना था कि कभी-कभी क्या होता है कि दो या दो से ज़्यादा ऑपरेशन परफॉर्म करने पड़ते हैं। अब इस देखिए ये जो चार बेसिक ऑपरेशन आपको बताए हमने data structure में, इसके अलावा कुछ स्पेशल सिचुएशन में दो और ऑपरेशन यूज किए जाते हैं। In some special situation you can say in some special situation क्या होता है कि दो और ऑपरेशन यूज होते हैं, एक तो होता है सॉर्टिंग और दूसरा होता है मर्जिंग, ठीक है। सॉर्टिंग में क्या होता है, arranging the records in some logical order. Sorting में जैसे आप लोग जानते होंगे सॉर्ट करना डाटा को, मतलब आइदर असेंडिंग ऑर्डर में या डिसेंडिंग ऑर्डर में या जो भी क्राइटेरिया है सॉर्टिंग का, तो मतलब डाटा को छांटना, डाटा को रीअरेंज करना इन ए रिक्वायर्ड format या in a required order, that is called sorting. तो आगे इसकी जब जो टेक्निक होती है इंसर्शन की, डिलीशन की, सॉर्टिंग की, मर्जिंग की, आगे हर एक टाइप के data structure के लिए हम लोग आगे आने वाले वीडियोस में इनको भी पढ़ेंगे। तो सॉर्टिंग तो हो गया कि to rearrange rearranging the data in a particular order. और मर्जिंग में क्या होता है, मर्ज करना मतलब combining the records in two different sorted files into a single sorted file. तो सॉर्टिंग में तो देखिए ऑर्डरली रीअरेंजिंग करते हैं, चाहे असेंडिंग में चाहे डिसेंडिंग में। और मर्जिंग में क्या करते हैं, मर्जिंग हमेशा सॉर्टेड फाइल में होती है, तो दो सॉर्टेड फाइल को आपस में जोड़ना, सॉर्टेड फाइल को जो फाइल ऑलरेडी सॉर्टिंग हो चुकी है उनको आपस में जोड़ने को क्या कहते हैं, मर्जिंग कहते हैं। तो स्पेशल सिचुएशन में ये दो स्पेशल ऑपरेशन भी परफॉर्म किए जाते हैं। इसके अलावा कुछ और ऑपरेशन होते हैं आगे ड्यू कोर्स ऑफ टाइम में, जैसे जैसे जरूरत पड़ेगी हम आपको बताएंगे। जैसे एक दो ऑपरेशन और होते हैं, जैसे होता है कॉपिंग, ठीक है, और होता है आपका कॉन्कैटिनेशन, कॉन्कैटिनेशन, ठीक है। तो इसको आगे आने वाली लेक्चर्स में इन ऑपरेशंस को भी हम लोग डीप में डिस्कस करेंगे, सॉर्टिंग को, मर्जिंग को, कॉपिंग को और कॉन्कैटिनेशन को। तो I hope कि आपको ये क्लियर हो गया होगा। कोई डाउट या कोई कंफ्यूजन है तो प्लीज़ कमेंट लाइन में कमेंट करके पूछिए। और अगर आपको वीडियो कंटेंट पसंद आ रहा है तो वीडियो को शेयर कीजिए, लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और नोटिफिकेशन बेल को ज़रूर ऑन कर दीजिए ताकि नेक्स्ट वीडियो की इन्फॉर्मेशन आपको तुरंत मिल जाए। Thank you.